दोस्तों, आज का ये वीडियो होगा बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र से 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का मॉक टेस्ट रहेगा। किसी भी आप शिक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, UP TET, super TET, MP TET, REET या फिर किसी भी आप अदर स्टेट से हैं, टेट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, शिक्षक बनना चाह रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए ही रहेगा। 50 क्वेश्चन एकदम सेलेक्टेड होंगे अलग अलग टॉपिक से। तो आइए जानते हैं, यहाँ पे शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। काउंट करते चलिएगा कि 50 क्वेश्चन में आप कितने प्रश्नों के आंसर सही कर पा रहे हैं। जो गलत हो रहे हैं उनको आप नोट करें अपनी कॉपी में। कैटल द्वारा विश्लेषित किए गए व्यक्तित्वशील गुणों की संख्या कितनी है? तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह। तो आप पढ़ते होंगे सोलह पीएफ परीक्षण, यानी सोलह पर्सनालिटी टेस्ट, इसका नाम ही है सिक्सटीन पीएफ। तो ये कैटल के द्वारा दिया गया उत्तर होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी के साथ। अगला प्रश्न देखिएगा, द साइकोलॉजी ऑफ अनकॉन्शियस पुस्तक के लेखक कौन है? डेबर, आलपोर्ट, चुंग या फिर मन। प्रश्न संख्या दो, ये किताब है जुंग महोदय की, जिन्होंने व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया अंतर्मुखी और बहिर्मुखी। बच्चे की बुद्धिलब्धि 90 से 110 के बीच में है, वह बच्चा किस कैटेगरी में रखा जाएगा? सामान्य, प्रखर, उत्कृष्ट या फिर प्रतिभाशाली। प्रश्न संख्या तीन आंसर होगा यहाँ पे सामान्य के अंतर्गत होगा, 90 से 110 के बीच वाला बच्चा। किंडरगार्टन प्रणाली के प्रवर्तक कौन है? प्रश्न संख्या चार, किंडरगार्टन प्रणाली जो है किसके द्वारा दी गई? तो ये फ्रोबेल महोदय के द्वारा दी गई, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा। प्रश्न संख्या पांच देखिए, डाल्टन विधि के बारे में सत्य कथन कौन सा है? डाल्टन विधि के बारे में सत्य कथन बताना है। यहाँ पे कहा जा रहा है कि समय सीमा का बंधन नहीं होता है, अधिगम की स्वतंत्रता होती है, शिक्षक निर्देशक की भूमिका में होता है, छात्रों को प्रयोगशाला उपलब्ध कराई जाती है। प्रश्न संख्या पांच। पांचवा प्रश्न आपके सामने है और इसका सही जवाब होगा यहाँ पे कि डाल्टन विधि में क्या है, छात्रों को प्रयोगशाला उपलब्ध कराई जाती है। डाल्टन विधि के अगर आपसे पूछ ले प्रतिपादक, तो अमेरिका के डाल्टन नामक स्थान में एक महिला जिनका नाम था हेलन पार्कहर्स्ट, इनके द्वारा डाल्टन पद्धति दी गई। यह विधि कक्षा शिक्षण के दोषों को दूर करने के लिए आविष्कृत की गई थी। डाल्टन योजना में कक्षा भवन का स्थान प्रयोगशाला ले लेती है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। बुद्धि लब्धि का प्रचलित सूत्र किसने दिया? सूत्र क्या होता है नोट कर लीजिएगा, मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु इंटू हंड्रेड। ये प्रचलित सूत्र किसने दिया ये आपसे पूछा जा रहा है। उत्तर होगा टर्मन ने, ऑप्शन नंबर ए यहां पे सही होगा। सातवां प्रश्न है, व्यक्तित्व एवं बुद्धि की बुद्धि में वंशानुक्रम की नाम मात्र भूमिका है, महत्वपूर्ण भूमिका है, आकर्षक भूमिका है, कोई नहीं। देखिए रीट में यह प्रश्न पूछा गया था और रीट ने इसका आंसर माना है कि नाम मात्र भूमिका है, पहला ऑप्शन करेक्ट होगा। किस प्रणाली में संपूर्ण पाठ्यक्रम को इकाइयों में विभक्त किया जाता है? आठवां प्रश्न, डाल्टन विधि, मांटेसरी विधि, प्रोजेक्ट विधि, विनेटिका प्रणाली।
विनिटिका प्रणाली में क्या करते हैं, संपूर्ण पाठ्यक्रम को छोटी छोटी इकाइयों में बांट देते हैं, इसको इकाई विधि के नाम से भी जानते हैं। अगला प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या नौ, सर्वप्रथम बुद्धि शब्द का परिचय किसने दिया? Terman, Alfred Binet, Francis Galton या फिर डेविड मिलर। सबसे पहले बुद्धि शब्द का प्रयोग किया गया फ्रांसिस गाल्टन के द्वारा अठारह में। पर्यवेक्षित अधिगम विधि किसके, अध्ययन विधि किसके द्वारा दी गई? क्वेश्चन नंबर दस आपकी स्क्रीन पे आंसर होगा इस प्रश्न के लिए डेजी मॉर्गन का नाम आता है, यहाँ पे सी ऑप्शन सही होगा। व्यक्तित्व व्यक्ति का वातावरण के साथ स्थायी समायोजन है, ये परिभाषा व्यक्तित्व की किसने दी है? क्वेश्चन नंबर ग्यारह, Boring, Peter Salovey, Daisy Morgan या फिर डेनियल गोलमैन। सही जवाब होगा इस प्रश्न के लिए बोरिंग के द्वारा ये परिभाषा दी गई, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। बुद्धि व्यक्ति की संयुक्त और समग्र क्षमता है जिसके द्वारा वह उद्देश्य पर कार्य करता है, विवेकपूर्ण चिंतन करता है, अपने वातावरण का प्रभावी ढंग से सामना करता है। ये परिभाषा किसकी है? Terman, Alfred Binet, Francis Galton, David Wechsler. Question number बारह, ये परिभाषा है डेविड वेस्लर की, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा। कुछ नए प्रश्न है, गलत हो रहे होंगे, नो डाउट, रिवीजन करा देंगे, सारे प्रश्न क्लास में ही याद हो जाएंगे। कौन सा परीक्षण केवल शिक्षित लोगों के लिए उपयोगी है? प्रश्न संख्या तेरह, तो वाक्य कहानी पूर्ति जो है ये जो पढ़ा लिखा होगा वही कहानी की पूर्ति कर पाएगा। थोड़ा सा यहाँ पे शिक्षित लोगों के लिए ये टेस्ट बनाया गया है, वाक्य कहानी पूर्ति। निम्नलिखित में से प्रश्नावली विधि का प्रकार नहीं है। बंद प्रश्नावली, विचित्र प्रश्नावली, खुली प्रश्नावली या फिर सचित्र प्रश्नावली। क्वेश्चन नंबर चौदह, देखिए विचित्र प्रश्नावली नहीं होता है, बाकी बंद खुला होता है और सचित्र होता है जिसमें चित्रों के साथ क्वेश्चंस दिए रहते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी इसका सही होगा। बुद्धि के संबंध में गलत कथन आपको पहचानना है। प्रश्न संख्या पंद्रह, गलत कथन पहचानना है। देखिए बात बिल्कुल सही है, वह शैशवावस्था में होता है तीव्र विकास, समायोजन में सहायक है, जाति का बुद्धि पर प्रभाव नहीं पड़ता। ठीक है, तो जाति का किसी भी प्रकार का कोई प्रभाव बुद्धि पर नहीं पड़ता यहाँ पे, तो उत्तर होगा पंद्रह का ऑप्शन नंबर डी के साथ। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्न में से व्यक्तित्व मापन की प्रक्षेपी युक्ति नहीं है। प्रश्न संख्या सोलह, तो व्यक्तित्व मापन की जो कुछ विधियों का वर्गीकरण किया गया है, प्रक्षेपी और अप्रक्षेपी, उसी से ये प्रश्न है। व्यक्तित्व मापन की विधियां, तो यहां पे क्वेश्चन नंबर सोलह यहाँ पे हम आपको बताना चाहेंगे, अगर बात करें हम प्रक्षेपण का मतलब क्या होता है, तो प्रक्षेपण शब्द का मतलब होता है फेंकना, और इसका प्रयोग किसने किया? सबसे पहले सिगमंड फ्रायड के द्वारा इसका प्रयोग किया गया। और यहाँ पे पूछ रहा है कि प्रक्षेपी कौन सी नहीं है, तो हम आपको बता दें यहाँ पे प्रक्षेपी विधियों के कुछ नाम ताकि आप जान पाएं कि कौन-कौन सी विधियां प्रक्षेपी के अंतर्गत आती हैं और कौन-कौन सी नहीं आती हैं। तो नंबर एक पे आपका आता है रोर्शा स्याही धब्बा परीक्षण, जो प्रक्षेपी विधियों के अंतर्गत है। फिर आपका आता है प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण, जिसको आप टैट कहते हैं, थीमेटिक एप्रिसिएशन टेस्ट। और आपका आता है बालकों का अंतर्बोध परीक्षण, जिसको आप कहते हैं चिल्ड्रन एप्रिसिएशन टेस्ट अर्थात कैट परीक्षण। और आपका आता है रोजन विंग पी एफ परीक्षण और वाक्य पूर्ति परीक्षण, शब्द साहचर्य परीक्षण। ये आपकी प्रक्षेपी विधियां हैं। अब आप देख लीजिए इसमें कौन सा ऑप्शन आपको अलग दिख रहा है। सोलहवें प्रश्न में उत्तर जाएगा सचित्र अभिलेख परीक्षण के साथ, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। बाल अंतर्बोध परीक्षा किस आयु वर्ग के लिए विशेष उपयोगी है? प्रश्न संख्या सत्रह। सत्रहवां प्रश्न अभी अभी हमने आपको बताया चिल्ड्रन एप्रिसिएशन टेस्ट, जिसको हम कहते हैं चाइल्ड सॉरी कैट। तो कैट किसके द्वारा दी गई? 1948 में लियोपोल्ड बैलक के द्वारा दी गई और ये 3 से 11 वर्ष तक के बच्चों के लिए बेहतर मानी जाती है, 3 से 11 वर्ष तक के बच्चों के लिए। तो 17 का आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, बाल अंतर्बोध परीक्षण। और इसमें कुल चित्र कितने होते हैं? 10 चित्र होते हैं, प्रत्येक पर जानवरों के चित्र अंकित होते हैं, ये भी आप ध्यान रखिएगा। तो 17 का ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। संवेगात्मक बुद्धि का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? प्रश्न संख्या 18। John Mayer, Peter Salovey, Daniel Goleman. यहाँ पे बहुत सारे लोग गलत करने वाले हैं आंसर, और उत्तर होगा यहाँ पे दोनों। जॉन मेयर और पीटर सेलोवे ने सबसे पहले संवेगात्मक बुद्धि का प्रयोग किया। हालांकि डेनियल गोलमैन का भी नाम संवेगात्मक बुद्धि से जुड़ा है, लेकिन सबसे पहले यहाँ पे प्रयोग इन्हीं के द्वारा किया गया। सी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा, इन दोनों लोगों का नाम आता है। बुद्धि परीक्षण द्वारा व्यक्ति की किन विभिन्नताओं का पता लगता है? मानसिक, सामाजिक, आर्थिक, शारीरिक। तो मानसिक विभिन्नताओं का पता लगेगा बुद्धि के द्वारा। व्यक्तित्व का इतिहास ही स्वयं व्यक्तित्व होता है, इस युक्ति का संबंध किस सिद्धांत से है? प्रश्न संख्या 20। उत्तर होगा प्रश्न संख्या 20 के लिए यहाँ पे मर्रे का सिद्धांत। ठीक है, मर्रे ने थीमेटिक एप्रिसिएशन टैट दिया था। कौन सा कथन सत्य है? प्रश्न संख्या 21।
लड़के अधिक बुद्धिमान होते हैं, लड़कियां अधिक बुद्धिमान होती हैं, सामान्यतः लड़के लड़कियों से अधिक बुद्धिमान होते हैं, बुद्धि का लिंग के साथ संबंध नहीं है। आंसर होगा यहाँ पे बुद्धि का लिंग के साथ कोई संबंध नहीं होता, ये बात बिल्कुल सत्य लिखी गई है, यही इसका अभिष्ट उत्तर होगा। यदि शिव की कालानुक्रमिक उम्र मानसिक उम्र नौ वर्ष है तो उसकी बुद्धिलब्धि वर्ग हो सकता है कितना? दोनों नौ वर्ष ही है। क्वेश्चन नंबर बाईस, तो क्या होगा? बच्चा प्रतिभावान होगा, क्योंकि दोनों क्या है, समान ही है। अगला प्रश्न देखिएगा भाई, आप बच्चा नौ साल का है और जो नौ साल का जो मानसिक उम्र होती है उसी के बराबर, जैसे कोई बच्चा, ठीक है, कोई बच्चा मान के चलते हैं हम पाँच साल का हो, ठीक, पाँच साल का बच्चा हो वो, और अगर वो कक्षा पाँच के बराबर ज्ञान आपको दे रहा है तो मतलब इंटेलिजेंस हुआ कि नहीं हुआ भाई? सिंपल सी बात, अच्छा बच्चा हुआ, क्योंकि कक्षा पाँच साल का जो बच्चा होगा वो तो अभी नर्सरी के लायक होगा, नर्सरी में उसका एडमिशन होता है कक्षा मतलब चार या पाँच साल का जो बच्चा होता है। यहाँ पे जो उसकी वास्तविक उम्र है वही उसकी मानसिक उम्र है, तो बच्चा प्रतिभावान होगा। इसीलिए किस परीक्षण द्वारा व्यक्ति की रुचि तथा रुझान पता करके व्यक्तिगत विभिन्नताओं का पता लगाया जा सक जा सकता है? प्रश्न संख्या तेईस। तो इसके लिए अभिरुचि परीक्षण होता है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी सही होगा, एप्टीट्यूड टेस्ट। अगला प्रश्न देखिएगा, बुद्धिलब्धि मापन के जन्मदाता कौन है? चौबीसवां प्रश्न आपके सामने, उत्तर होगा यहाँ पे टर्मन के साथ, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। यहाँ पे इस क्वेश्चन में हो जाता है विवाद, क्योंकि यूपी टेट इसका आंसर कभी कभी गलत मानता है और सीटेट ने इसका आंसर कुछ और दिया है। यहाँ पे कई तरीके से प्रश्न पूछा जाता है। अगर आपसे पूछे कि बुद्धि लब्धि की अवधारणा किसने दी, तो सीटेट ने इसका आंसर स्टर्न माना है। सीटेट 2018 पेपर टू में यह प्रश्न पूछा गया था, बट यूपी टेट ने इसका आंसर माना है टर्मन। तो देख लीजिएगा किस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है, ये थोड़ा कंफ्यूजिंग यहाँ पे क्रिएट कर देता है। कई किताबें इसका आंसर टर्मन लिखती हैं, कई किताबें स्टर्न लिखती हैं। यहाँ पे बुद्धिलब्धि लिखा है, बुद्धिलब्धि सूत्र नहीं लिखा है, इसलिए यहाँ पे आंसर ऑप्शन नंबर सी होना चाहिए। बाकी एक बार आप इसको स्वयं भी चेक कर लीजिएगा। व्यक्तित्व किसी के भीतर उन मनोशारीरिक गुणों का गत्यात्मक संगठन है जो वातावरण के साथ उसका अद्वितीय समायोजन निर्धारित करता है। ये कथन किसका है? पच्चीसवां प्रश्न आपके सामने। ये कथन है आलपोर्ट का, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। आलपोर्ट ने परिभाषा दी है व्यक्तित्व की। व्यक्तिगत विभिन्नता का आधार है संस्कृति तथा लिंग भेद, आयु और बौद्धिक विकास, आनुवांशिकता आनुवांशिकता तथा वातावरण, या फिर उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे ये सभी आधार होंगे, आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। निम्न में से कौन सा सामूहिक शाब्दिक बुद्धि परीक्षण है? प्रश्न संख्या सत्ताईस।
तो आर्मी बीटा टेस्ट जो है ये सामूहिक शाब्दिक बुद्धि परीक्षण है। व्यावहारिक बुद्धि को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 28, तो व्यावहारिक बुद्धि को मूर्त बुद्धि भी कहा जाता है। विलियम जेम्स ने व्यक्तित्व के कितने प्रकार बताए हैं? प्रश्न संख्या 29 आपके सामने उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर 29 के लिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर 2 के साथ कोमल हृदय वाले और कठोर हृदय वाले। कोमल हृदय वाले जो होंगे उनका व्यवहार अमूर्त सिद्धांतों के द्वारा निर्देशित होगा। ऐसे व्यक्ति बुद्धिजीवी, आशावादी, आदर्शवादी होंगे। कठोर हृदय वाले जो होंगे इसमें निराशावादी, भौतिकवादी और आधार्मिक व्यक्ति आएंगे। तो ये विलियम जेम्स का वर्गीकरण है। किसका आयु वस्त्र के प्रश्नों को बालक हल नहीं कर पाता उसे कहा जाता है? क्वेश्चन गलत है ये, चाहेंगे क्वेश्चन में टाइपिंग मिस्टेक है। क्वेश्चन नंबर 31 देखिए आप, बुद्धि के त्रिआयामी सिद्धांत के अनुसार बुद्धि के कारकों की संख्या कितनी है? प्रश्न संख्या 31, 120 है कारकों की संख्या, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। किस विधि में चेतन मन का अध्ययन किया जाता है? प्रश्न संख्या 32, रोशा परीक्षण, बाल अंतःबोध परीक्षण, खेल व नाटक विधि, प्रश्नावली विधि। बत्तीसवां प्रश्न आंसर होगा यहाँ पे प्रश्नावली विधि में चेतन मन का अध्ययन किया जाता है। बुद्धि परीक्षणों को कितने भागों में बांटा गया है? सही जवाब होगा बुद्धि परीक्षणों को दो भागों में बांटा गया है, शाब्दिक और अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न के लिए, चित्र नैरात्म्य परीक्षण किसके द्वारा दिया गया? चौंतीसवां प्रश्न आंसर होगा यहाँ पे रोज निविंग के द्वारा, ऑप्शन नंबर। क्वेश्चन नंबर 36 है, भारत में सर्वप्रथम बुद्धि परीक्षण का निर्माण किसने किया? Uma Chaudhary, doctor C H Rice, Lajja Shankar या फिर डॉक्टर सोहन लाल। सही जवाब होगा यहाँ पे डॉक्टर सी एच राइस के द्वारा सबसे पहले बुद्धि परीक्षण का निर्माण किया गया, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ठीक है, वाक्य पूर्ति परीक्षण किसके द्वारा दिया गया था? प्रश्न संख्या 37, पाइन व टेडलर, मैस्लो, रोजेनविंग या फिर मॉर्गन। क्वेश्चन नंबर 37 आंसर होगा यहाँ पे पाइन व टेडलर के द्वारा वाक्य पूर्ति परीक्षण दिया गया। व्यक्तित्व होता है जन्मजात अर्जित या फिर जन्मजात अर्जित दोनों। देखिए व्यक्तित्व मतलब पर्सनालिटी, कुछ चीजें आपको वंशानुक्रम से मिलती हैं और कुछ आप वातावरण से अर्जित करते हैं, तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही होगा। निम्न में से कौन सा गैरेट की बुद्धि का प्रकार नहीं है? मूर्त, अमूर्त, सामाजिक, मनोवैज्ञानिक। क्वेश्चन नंबर 39 आंसर होगा मनोवैज्ञानिक बुद्धि, ये जो है वर्गीकरण इनके अंतर्गत नहीं आता है। मूर्त, अमूर्त और सामाजिक बुद्धि तीन प्रकार से बांटा है इन्होंने, आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। व्यक्तिगत विभिन्नताओं से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यहां पे यदि होगा यदि विद्यार्थियों का बुद्धि स्तर समान है तब भी बुद्धि लब्धि में भिन्नता हो सकती है। क्वेश्चन नंबर चालीस का यहाँ पे पहला ही ऑप्शन सही होगा। ठीक है, यदि विद्यार्थियों का बुद्धि स्तर समान है तब भी बुद्धि लब्धि में भिन्नता हो सकती है। मतलब कहने का ये हुआ, अगर बुद्धि स्तर समान है उसके बावजूद भी बुद्धि लब्धि जो निकल करके आएगी, जो आप सूत्र में निकालेंगे मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु, उसमें भिन्नता हो सकती है। ध्यान रखिएगा, यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला प्रश्न देखिएगा, बस दस क्वेश्चन और है। सृजनात्मकता होती है जन्मजात अर्जित, जन्मजात अर्जित दोनों या फिर कोई नहीं। तो सृजनात्मकता जो है दोनों प्रकार से हो सकती है, इसलिए यहाँ पे सी ऑप्शन सही होगा। सामान्य तथा विशिष्ट कारक सिद्धांत का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया? क्वेश्चन नंबर बयालीस, तो जी एस कारक सिद्धांत दिया गया स्पीयरमैन के द्वारा। व्यक्तित्व की बाहरी आकृति लंबाई को नियंत्रित करने वाली ग्रंथि कौन सी है? क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, उत्तर होगा यहाँ पे पीयूष ग्रंथि, ऑप्शन नंबर ए के साथ। एक बटे दस व नौ बटे दस भाग क्रमशः प्रदर्शित करते हैं। सिगमंड फ्रायड की अगर आपने थ्योरी पढ़ी है चेतन मन अचेतन मन, तो आपको पता होगा यहाँ पे ये जो है चेतन और अचेतन मन को प्रदर्शित करते हैं। हस्तशिल्प की शिक्षा दी जानी चाहिए, किसको दी जानी चाहिए? क्वेश्चन नंबर उनचास, सॉरी पैंतालीस, तो हस्तशिल्प की शिक्षा पिछड़े बालकों की दी जानी चाहिए, ए ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। प्रायः बालकों की बुद्धि का मापन किया जाता है कैसे? क्वेश्चन नंबर छियालीस आपके सामने। ऑप्शन है यहाँ पे अवाचिक एक समूह बुद्धि परीक्षणों के द्वारा, वाचिक समूह बुद्धि परीक्षण के द्वारा, अवाचिक व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षणों के द्वारा, या फिर वाचिक व्यक्ति व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षणों के द्वारा। छियालीस का उत्तर होगा यहाँ पे अवाचिक एक समूह बुद्धि परीक्षणों के द्वारा बालकों की बुद्धि का मापन किया जाता है। जिन इच्छाओं की पूर्ति नहीं होती उनका भंडार निम्न में से कौन सा होता है? सैतालीसवां प्रश्न, उसको हम कहते हैं इदम, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। मुर्रे ने एक परीक्षण की रचना करके इतिहास रच दिया, कौन सा है मुर्रे का परीक्षण? क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, तो मॉर्गन एवं मुर्रे के परीक्षण का यहाँ पे नाम पूछा जा रहा है आपसे, विषय आत्मबोध परीक्षण होगा। विषय आत्मबोध परीक्षण यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी सही होगा। शब्द साहचर्य विधि के प्रवर्तक कौन है? गॉल्टन, पाइन, सिगमंड फ्रायड या फिर इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर उनचास, तो गाल्टन ने दिया शब्द साहचर्य विधि, पहला ऑप्शन सही होगा। व्यक्तित्व का कौन सा जैविक कारक है? प्रश्न संख्या पचास, जैविक कारक है यहाँ पे अंतःस्रावी ग्रंथियां। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लाइक करें, शेयर करें, आपकी मर्जी है, ना करें, बट कमेंट करके बताएं कि आपने क्या इससे नया सीखा, कुछ नया लगा हो तो लाइक कर देना यार। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में।